और ये गाय पहले अपना इधर उधर घूम रही थी, जैसे ही वीडियो चालू है सारी की सारी लाइन से एकदम अच्छे से फ़ोटो खिंचवाने के लिए खड़ी हो गई है। स्वागत है आपका flying abroad में। मेरा नाम है शिल्पा और इस वक्त मैं खड़ी हूँ germany के एक गांव में और आज के वीडियो में देखते हैं कि कैसे होते हैं germany यूरोप के गांव और वो कितने सिमिलर हैं हमारे इंडिया के गांव से और कितने अलग हैं। और मैं भी इंडिया के एक गांव से ही हूँ। मेरे दादाजी एक्चुअली एक फार्मर ही थे और मैं अपने बचपन के 10 साल गांव में रही भी हूँ। तो मुझे you know जब भी मैं germany के गांव आती हूँ, खेत देखती हूँ, ट्रैक्टर्स देखती हूँ, तो मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और ये वाला गांव तो बहुत ही सुंदर है, आप देख सकते हो काफ़ी ऊंचाई नीचाई है और वो वहाँ पीछे जो घर है वो एकदम ऐसे नीचाई में जाके कितने सुंदर लग रहे हैं वहाँ। और germany में डॉग्स रखने का कल्चर भी काफ़ी ज़्यादा है, आप अभी देख सकते हो वो बंदी निकली है अपना पूरा डॉग को वॉक करवाने। जैसे हमारे इंडिया के गांव में भी हर गांव में अपना एक मंदिर या मस्जिद होती है, तो वैसे ही आप मेरे पीछे देख सकते हो इस गांव में भी ये जो यहाँ का चर्च है और साथ में ही उधर आप देख सकते हो एक बस स्टॉप भी है। तो germany में ना पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। हर गांव में आपको बहुत ही अच्छे बस के कनेक्शंस मिल जाएंगे। कुछ कुछ गांव अगर थोड़ी सी you know बड़े होते हैं या फिर दो तीन गाँवों का मिला के कोई ट्रेन स्टॉप्स वगैरह भी होते हैं। और बस स्टॉप काफ़ी अच्छा भी है, पूरा कवर्ड है, बारिश से आपको बचा सकता है, स्नो से बचा सकता है। बेंच भी लगी हुई है कि अगर आपकी बस में आने में थोड़ा टाइम है तो बैठ जाओ आराम से। और ये यहाँ पे पूरा बस स्टॉप का टाइम टेबल भी लगा हुआ है, लोकल और जो सेंट्रल दोनों डॉयचे बान, वीआरटी। और यहाँ पे पूरी आपको ना बस की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, कौन से नंबर की बस कितनी बजे आएगी, कहाँ कहाँ जाएगी। और germany है तो कारों की बात हम करे बिना कैसे छोड़ दें। तो आप देख सकते हो germany का ये गाँव है, लेकिन क्योंकि germany में गाड़ियाँ इतनी ज़्यादा होती हैं, बनती हैं और यहाँ के लोगों के पास में I am sure इतना पैसा तो है अब कि वो गाड़ियाँ अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन germany के गांव में, मतलब गांव में ये गाड़ियाँ देख पाना थोड़ा सा मुझे भी चौंका दे रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हो एक BMW 3 सीरीज़ खड़ी है, वहाँ पीछे मुझे दो मर्सिडीज़ दिख रही हैं, वहाँ उधर भी एक BMW खड़ी है और ये मर्सिडीज़ की वैन खड़ी है। तो मुझे तो देख के एकदम ऐसे हो गया कि वाह यार कितना अमीर गांव है क्या ये। और ये यहाँ पे शो के लिए एक सुंदर सा फाउंटेन भी लगाया है और जैसे बेंचेस वगैरह भी हैं, तो I am sure यहाँ पे जैसे शाम को आप आके बैठ सकते हो। गांव का थोड़ा सा सेंटर एरिया है और ये लोग ध्यान रखते हैं बहुत ज़्यादा अपने साफ सफाई का। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बेंचेस लगाई हुई हैं, कोई बैठेगा, खाएगा, पिएगा, उसके बाद में कचरा कहाँ फेंकेगा।
तो उन्होंने you know integrate करके पूरा वुडन लुक देके ही सुंदर सा डस्टबिन भी बनाया है कि जो भी खाया पिया वो इसमें डालो, गंदगी नहीं करो। और जब भी मैं कोई वीडियो बनाती हूँ germany का तो सबसे ज़्यादा कमेंट आते हैं कि लोग ही नहीं दिखते। तो यूजुअली यहाँ ना मतलब वही है कि लोग या तो फिर जैसे जो भी प्ले ग्राउंड्स वगैरह, पार्क्स वगैरह होंगे, सुपर मार्केट्स वगैरह होंगे, शॉपिंग एरिया होंगे, रेस्टोरेंट्स होंगे, वहीं दिखते हैं। रेजिडेंशियल एरियाज़ में ना सब ऐसा लगता है अपने घरों में ही रहते हैं, बस अपने काम के लिए निकलते हैं और जहाँ जाना है वहाँ चले जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे ज़्यादा लोग नहीं दिखते रोडों पे। और ये जो आप मेरे पीछे का बैकग्राउंड देख रहे हो, ये मैंने बहुत ही ढूंढ के चुना है इस वीडियो के लिए, क्योंकि इसमें आप ऑलरेडी देख सकते हो germany के गांव के काफ़ी सारे एलिमेंट्स, जैसे यहाँ पे गांव के प्यारे प्यारे घर, पीछे आप देख सकते हो खेत और साथ में देख सकते हो आप बहुत सारी विंड मिल्स। तो इसी से आप देख सकते हो कि you know कितने सुंदर और प्यारे होते हैं यहाँ के गांव। और सबसे ख़ास बात आप देख सकते हो हर गांव के घर के सामने एक गाड़ी खड़ी है। और ये आप गांव की दादी देख सकते हो, बस नए कपड़े पहने हैं और बाकी तो अपने गांव की दादियां जैसी हैं। और गांव है और ट्रैक्टर्स ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। तो आप देख सकते हो यहाँ के गांव में कैसे ट्रैक्टर्स होते हैं और ये अभी अपनी खेती करके आ रहा है। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लग रही है कि इनका ना ट्रैक्टर कवर्ड है, तो I am sure इसके अंदर क्या एसी भी होगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जैसे जो भी ये फसल यहाँ पे उगाते हैं उसको जैसे जब ऊपर से काट लिया और जो नीचे की घास बच जाती है गंठल, उसको यहाँ पे पूरा काट के और अच्छे से पैक कर दिया है। इसको कहाँ रखते हैं वो भी मैं आपको आगे दिखाऊंगी। और मुझे ना ये मैंने ऐसे इंडिया में भी देखे थे, लेकिन बस मुझे डिफरेंस ये लगा था कि ये तो बहुत बड़े-बड़े हैं और जो इंडिया में देखे थे वो छोटे-छोटे थे, तो वो ज़्यादा क्यूट लग रहे थे। और जैसे हमारे इंडिया के गांव या फिर खेतों में भी ऐसे वाली एग्जैक्टली यही फेंसिंग करते हैं लोहे की, सेम ऐसी ही यहाँ पे मैं देख रही हूँ। और ये जो गांव है ये आप देख सकते हो काफ़ी ऊंचाई नीचाई पे है और यहाँ बहुत हाई विंड जोन भी है, तो इसलिए आप देख सकते हो पीछे बहुत सारी विंड मिल्स लगी हुई हैं। इनको एक्चुअली मैंने पास से भी देखा, बहुत बड़ी और बहुत ही सुंदर लगती हैं। और ये यहाँ पे आप देख सकते हो ये है किसी किसान का बाड़ा। और सबसे अच्छा मुझे ये लग रहा है कि अंदर एक ट्रॉली तो खड़ी है, बट ये देखो आप यहाँ पे यूजुअली हमारे गांव में you know जो नॉर्मल ट्रेडिशनल डोर्स होते हैं वही होते हैं, कुंडी लगा देते हैं हम, ताला लगा देते हैं। बट यहाँ पे मैं देख रही हूँ, आप जानते हो कि germany की इंजीनियरिंग काफ़ी ज़्यादा फेमस है, तो यहाँ पे इन्होंने पूरा अपना जर्मन इंजीनियरिंग करके और पता नहीं क्या ही लॉक लगा रखे हैं, मुझे तो समझ भी नहीं आ पा रहे हैं। और फिर यहाँ पे आप पीछे देख सकते हो जो फसल काटने के बाद में जो भी बच गया उसको यहाँ पे रख रखा है। पौधा लगाने का तरीका एकदम सेम है, बीच में पेड़ उगा दिया और चारों तरफ अपना जुगाड़ू लकड़ियाँ लगा के उसको सहारा दे दिया। यहाँ कोई ज़्यादा जर्मन इंजीनियरिंग नहीं की गई है। और ये यहाँ बाड़ा है, इसमें थोड़ा सा कीमती सामान ज़्यादा रखा हुआ है, तो ये यहाँ थोड़ी एडवांस लेवल की महंगी वाली फेंसिंग की गई है, अंदर वो तार वाली ही है। और अब देख लेते हैं कि यहाँ के घर कैसे होते हैं। तो आप पीछे देख सकते हो काफ़ी नया और प्यारा सा घर बनाया हुआ है। और साथ में आप देखो वहाँ पे आपको ना नीचे जैसे खिड़कियाँ दिख रही होंगी, तो वो है बेसमेंट। तो यहाँ पे ना उनको केलर बोलते हैं, जो कि germany में काफ़ी ज़्यादा कॉमन है। यहाँ के जो भी घर, जो भी बिल्डिंग्स होंगी, उन सब में बेसमेंट होता ही है। उसके बाद में आप देख सकते हो यहाँ पे सबसे अच्छी बात जो मुझे लग रही है वो ये है कि घर के सामने कोई भी जैसे दीवार नहीं है, कोई बाउंड्री नहीं है, दरवाज़ा नहीं है। और मैं देख रही हूँ कि यूजुअली हर घर के सामने दो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, किसी किसी ने अपना पूरा कवर्ड गराज भी बनाया हुआ है।
और ये वाला घर देखो, ये कितना प्यारा है, इसके सामने प्यारी सी गाड़ी भी खड़ी है। और ये देखो आप यहाँ से गांव भी कितना प्यारा लग रहा है, कितने सुंदर सुंदर घर है। ये सामने वाला घर भी बहुत अच्छा लग रहा है।
और आप सुन सकते हो जैसे हमारे गांव में मंदिर की घंटियां बजती हैं, वैसे ही यहाँ पे भी चर्च की घंटी बज रही है। मुझे तो एकदम वो बचपन याद आ गया। और यहाँ पे एक छोटा सा पॉज लेंगे और मैं चाहती हूँ आप इन घंटियों की आवाज़ को सुनो। तो जैसे वो आप मेरे पीछे एक घर है वो देख सकते हो, थोड़ा पुराना ज़माने का घर है। तो I am sure जैसे इंडिया के गांव में भी आजकल सब लोग, कुछ लोग अपना पुराना घर रखते हैं, कुछ अपना नया घर भी बनवा रहे हैं। तो वैसे ही ये वाला घर भी काफ़ी पुराना रहा होगा, लेकिन अब यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है। लेकिन जो मुझे सबसे अच्छी बात लग रही है वो ये, आप देखो खेल है यहाँ पे ये। तो मैं एकदम इमेजिन कर पा रही हूँ कि ये घर किसी जैसे फार्मर का रहा होगा। और मेरे को एकदम ना अपना गांव याद आ रहा है इंडिया का, जब यहाँ पे मैंने देखा है लिटरली कि कैसे गायें अपना पूरा मुंह डाल के और है ना अपना पानी पीती हैं। तो ये देख के मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है। ये प्यारी सी कन्वर्टेबल गाड़ी है, अंकल आंटी पूरा रिटायरमेंट के बाद मज़े कर रहे हैं। और ये आप यहाँ देखो, यहाँ पे अच्छी रोड बनी हुई है और जैसे ही आगे गांव ख़त्म हो रहा है और खेत में जाने का रास्ता शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे भी एक्चुअली कच्चा रास्ता ही है। और ये यहाँ पे पीछे और खेड़ दिख गई मुझे। ये आप देखो, मतलब बहुत ही अच्छी लग रही है एकदम, मुझे अपने इंडिया के गांव की याद आ जा रही है। पूरा पानी इनमें भर रहा है, ये यहाँ पे टैप भी चालू है और वहाँ पे एक्चुअली पानी निकलने का भी है कि ताकि you know refresh होता रहे पानी, अगर स्टिल पानी होगा तो वो गंदा हो जाएगा। वाला घर कितना प्यारा और कितना बड़ा है। ये यहाँ पे एकदम सुंदर सा गराज बनाया हुआ है, नॉर्मल लग रहा है जैसा कंस्ट्रक्शन होता है पत्थर और सीमेंट का, लेकिन अगर पीछे देखो तो वहाँ पे पूरे वो टैन ही लगा रखे हैं, एकदम जुगाड़ू काम। यहाँ पे आप देखो इन्होंने एक बेंच रखी हुई है और वहाँ आगे भी एक और बेंच है। तो ये germany में काफ़ी कॉमन है अपने घरों के आगे बेंचेस रखना। और ये वाली मशीन क्या है एग्जैक्टली मुझे समझ नहीं आ रही, क्या पता ये शायद ऑयल प्रेस की मशीन होगी, आपको अगर पता है तो आप बताओ। वहाँ किसी की प्यारी सी स्कूटी भी खड़ी है। और ये एलोवेरा का पौधा देखो, ये कितने बड़े हैं। वहाँ उन्होंने लकड़ियाँ भी स्टोर कर रखी हैं। तो ये लोग जैसे बॉनफायर वगैरह करते हैं विंटर में, या फिर जैसे फायर प्लेस होती है घर में, तो वहाँ यूज़ कर लेते हैं। तो इंडिया के गांव में यूजुअली मैंने देखा है कि नाले वगैरह होते हैं, बट germany के गांव में जितना भी मैंने अभी तक देखा है, यहाँ पे कोई भी खुला नाला आपको नहीं दिखेगा, पूरा अंडरग्राउंड ड्रेनेज सिस्टम है। या आप यहाँ मेरे पीछे देख भी सकते हो ड्रेनेज को एक्सेस करने के लिए।
और यूजुअली ये शहरों में तो होती है इंडिया में, लेकिन गाँव में अभी तक नहीं पहुँची है। कुछ सालों में I am sure हो जाएगा। और आप देख सकते हो रोड भी काफ़ी अच्छी बनी हुई है और लोगों के चलने के लिए भी पूरा पेवमेंट बनाया हुआ है, साइकिल्स वगैरह जाने के लिए, बच्चे का स्ट्रॉलर वगैरह लेके जाने के लिए काफ़ी अच्छी फैसिलिटी है। उसके बाद में एक और जो मेजर डिफरेंस मैंने नोटिस किया है वो ये है कि यहाँ के गाँव में भी इलेक्ट्रिसिटी कभी भी नहीं जाती है। इंडिया में भी काफ़ी ज़्यादा चेंज आए हैं पिछले कुछ सालों से। अब you know electricity की फैसिलिटी अच्छी हो गई है, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन भी अच्छा हो रहा है, बट अभी भी ऐसा है कि इंडिया में गांव में बिजली काटी जाती है, बट आने वाले कुछ सालों में I am sure उसमें भी बदलाव देखने को मिलेगा।
और यहाँ पे तो पंछियों की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा अच्छी आ रही है। पाँच सेकंड का पॉज लेती हूँ, फिर से आप सुनो पंछियों की आवाज़।
और जैसे ये वाला जो एरिया है ये गांव का जैसे मेन एरिया है, गुवाड़ी या फिर जो चौपाल बोला जाता है, तो वहाँ पे आप स्ट्रीट लाइट भी देख सकते हो। और ये देखो आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो वर्कर्स आएंगे काम करने के लिए, सुबह से शाम काम करेंगे। तो ये जो आप पीछे देख रहे हो लाल कलर का गेट वाला डब्बा सा, आपको लग रहा होगा ये क्या चीज़ रखी हुई है यहाँ पे। ये है पोर्टेबल वॉशरूम। तो इसमें पूरी फैसिलिटीज़ होती है टॉयलेट वगैरह करने की, ऐसा नहीं है कि आपको you know खुले में जाके कहीं करना पड़ेगा। और दूसरी मज़े की चीज़, वहाँ आप देखो कंस्ट्रक्शन चल रहा है, सब कुछ you know उखड़ पुखड़ रखा है इस घर का, लेकिन क्योंकि पेपर वर्क germany में बहुत ज़्यादा है, चिट्ठी तो रोज़ आएगी ना, तो कहाँ जाएगी चिट्ठी आएगी तो, तो उन्होंने अपने वहाँ पे जुगाड़ करके भी अपने पोस्ट बॉक्स लगा दिए हैं कि भैया चिट्ठी कहीं मिसप्लेस ना हो जाए। और ये यहाँ पे गांव का पोस्ट बॉक्स भी है। इंडिया में तो वो अपने लाल वाले बड़े वाले होते हैं, वो भी बहुत क्यूट लगते हैं। ये यहाँ थोड़ा अलग टाइप का है, बट ये भी काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पे जैसे पूरा शेड्यूल भी दिया हुआ है कि मंडे टू फ्राइडे और सैटरडे आठ बजे ये क्लियर होता है। और आगे यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको दिखाती हूँ। दो मैं इसको प्रमोट नहीं करती बिल्कुल भी, और मुझे तो लगता है कि ये होनी ही नहीं चाहिए वैसे, बट सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता देती हूँ। ये आप देख सकते हो यहाँ पे ये एक्चुअली सिगरेट मशीन है जो कि डिजिटल है। जैसे वेंडिंग मशीन होती है जहाँ से अपन खाने पीने की बॉटल, पानी की बॉटल वगैरह ले सकते हैं, तो यहाँ पे इन्होंने सिगरेट के लिए भी वेंडिंग मशीन बना दी। तो अब आ गए हैं गांव के स्कूल में। ऑफ कोर्स गांव है तो स्कूल तो होगा ही, क्योंकि यहाँ के छोटे छोटे बच्चे वो कहाँ पढ़ने जाएंगे। तो ये यहाँ पे कीटा और प्राइमरी स्कूल दोनों हैं और आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा बड़ा कैंपस है ये वाला। और फिर वहाँ जो पीछे है वो भी पूरा स्कूल का कैंपस है, वहाँ छोटा सा पार्क भी है, वहाँ मुझे बास्केटबॉल का कोर्ट भी दिख रहा है और जैसे कुछ बच्चों के झूले वगैरह भी लगे हुए हैं। और गांव है तो क्या हुआ, यहाँ पे एक्चुअली एक रेस्टोरेंट भी है और ये गेस्ट हाउस टाइप भी है, मतलब you know छोटा बुटीक होटल आप बोल सकते हो, जहाँ पे रूम्स वगैरह मिल जाएंगे रहने के लिए। और गांव हुआ तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ पूरे गांव का एक बस स्टॉप ही होगा, यहाँ पे आप देख सकते हो एक और बस स्टॉप है। तो germany की एजुकेशन वर्ल्ड क्लास है और साथ में फ्री है, ये तो आपको पता ही होगा, अगर नहीं पता था तो अब पता है।
और germany की पढ़ाई अच्छी होने के साथ साथ Germany you know extra curricular activities, sports में भी काफ़ी ध्यान देता है, ताकि बच्चों को you know पूरा एनवायरनमेंट मिल पाए और वो जिस चीज़ में उनको इंटरेस्ट हो उसमें अपने सारे स्किल्स डेवलप कर पाएँ। तो ये गांव है, लेकिन फिर भी आप यहाँ पे देख सकते हो कि पूरा गवर्नमेंट ने या फिर जो भी स्कूल है उन्होंने पूरी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करी हुई हैं। पीछे मैं पूरा फुटबॉल ग्राउंड देख रही हूँ, उसके आगे एक और ग्राउंड है और वहाँ पीछे आप देख सकते हो कुछ बच्चे अपनी फुटबॉल की प्रैक्टिस कर रहे हैं। और ये इधर सारे प्लेग्राउंड्स हैं और साथ के साथ यहाँ पे जैसे पूरे वॉशरूम्स, चेंजिंग रूम्स और एक रेस्टोरेंट भी है। जैसे अगर मैच वगैरह होते होंगे, पेरेंट्स आते होंगे तो खाना वाना भी खाने का इंतज़ाम करा हुआ है। तो वो पीछे है प्लेग्राउंड, यहाँ पे थोड़ा सा अगेन रिक्रिएशनल एक्टिविटी के लिए जगह रखी हुई है। और जैसे ही ये गांव ख़त्म हो गया है वैसे ही आ गया है जंगल। तो एक्चुअली germany का one third area forest area है, तो इसलिए आपको you know चाहे तो बड़े बड़े शहर हों, जैसे हम पहले जहाँ रहते थे वो शहर था, बट उसके पास में भी बहुत बड़ा जंगल था, वो भी मैंने अपने एक वीडियो में दिखाया है। और उसके साथ में जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो कितना घना जंगल है, कितने ऊंचे ऊंचे पेड़ हैं। और जैसे ना यहाँ पे मैंने नोटिस किया है कि जब भी ये पेड़ काटते हैं ना तो उसके साथ में जंगल में भी ये एक नया पेड़ लगा देते हैं, ताकि you know पेड़ों की कभी कमी ना हो और घर के पास में आप एकदम ऐसे you know close to nature feel कर सकते हो। और यहाँ पे इतना बड़ा प्लेग्राउंड है, मैचेस वगैरह होते होंगे तो बहुत कचरा भी जनरेट होता होगा, तो इसलिए यहाँ पे इन्होंने अगेन बड़े बड़े डस्टबिन रख दिए हैं। ये वाले हैं बायो, और वो पीछे आप देख सकते हो वो ग्लासेस के लिए हैं। वहाँ पे आप तीन टाइप के डस्टबिन देख रहे हो, green glass, brown glass, white glass. Germany इतना सीरियस है मतलब रिसाइकलिंग और गार्बेज सॉर्टिंग को लेके कि पूरा एक एक डस्टबिन डेडिकेटेड होता है कि भैया ग्रीन ग्लास अगर ग्रीन ग्लास के डस्टबिन में ही जाना चाहिए, नहीं तो फाइन आ जाएगा। और गांव है तो गायें तो होंगी ही। यहाँ पे आप देख सकते हो अपना मस्त चर रही हैं। और ये गाय देखो यहाँ की थोड़ी सी अलग होती है, तो मोटी कितनी है और इनका मुंह भी थोड़ा अलग सा होता है, इतनी क्यूट लग रही है मुझे तो। और साथ में ना कलर भी आप देख सकते हो, ऐसा नहीं कि सिर्फ सफ़ेद कलर की है, काली भी हैं, रंग बिरंगी भी हैं, लाल गाय भी हैं। जैसे इंडिया में तो लाल गाय देखना मतलब मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी एक चीज़ है। और अभी शाम भी हो गई है तो सनसेट भी काफ़ी प्यारा हो रहा है। और जैसे गाँव के लोग हैं तो वो भी अपना अलग अलग जैसे काम करते हैं। कुछ लोग होते हैं वो फार्मिंग करते हैं, इस रीजन में ना ग्रेप्स बहुत ज़्यादा लगते हैं तो फिर वो लोग अंगूर उगाते हैं, उनको बेचते हैं। वाइन भी बहुत ज़्यादा इधर बनाई जाती हैं। और फिर जैसे ना मिल्किंग डेयरी का काम भी करते हैं। और इंडिया में भी जैसे जो डेयरी वगैरह होती है वहाँ पे प्रॉपर लेबलिंग की जाती है काऊ वगैरह को भी, तो यहाँ पे भी इनके कानों पे मुझे वो लेबल्स दिख रहे हैं। और वो वहाँ पे ट्रैक्टर खड़ा है और साथ के साथ में ये फार्मिंग इक्विपमेंट्स देखो काफ़ी ज़्यादा एडवांस मुझे लग रहे हैं। ये शायद किसी फार्मर का घर है। और ये घास वाला स्टोरेज देखो कितना बड़ा है। और अगेन इनके पास में तो बहुत ही एडवांस इक्विपमेंट्स मुझे लग रहे हैं फार्मिंग के। और ये यहाँ पे ट्रैक्टर देखो काफ़ी ज़्यादा बड़ा ट्रैक्टर है। और ये इधर इनका शायद वो बाड़ा, और ये यहाँ पे भी काफ़ी सारे इक्विपमेंट्स पड़े हुए हैं। सामान देख के लग रहा है ये इस गाँव का सबसे बड़ा किसान होगा। और ये वाला जो पर्टिकुलर गाँव है यहाँ पे मुझे कोई भी सुपर नहीं मिला। सो हर गांव में नहीं होते हैं सुपरमार्केट। जैसे अगर कोई छोटे छोटे दो तीन गांव होंगे तो उनका सारा एरिया डिफाइन करके और फिर सेंटर में बना देंगे कि वहाँ के आसपास के हर गांव के लोग वहाँ आके you know सामान वगैरह ले पाएँ। इस गांव में जैसे कोई शॉपिंग वगैरह के लिए भी छोटी मोटी दुकान भी नहीं है, क्योंकि I think ये काफ़ी ज़्यादा छोटा गांव था, लेकिन घर वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छे थे।
और ये यहाँ पे पार्क भी है जहाँ पे बहुत सारे झूले लगे हुए हैं बच्चों के लिए। जैसे ये मिट्टी से खेलने का है और बहुत सारी चीज़ें भी रखी हुई है खेलने के लिए। बेंचेस हैं कि पेरेंट्स भी बैठ के अपना खाना वाना खा सकते हैं, बच्चों को खिला सकते हैं। ये सी सॉ है और ये तो मुझे एकदम अपने बचपन की याद दिला देता है, गोल गोल घूमने वाला था। और ये देखो, अगर आपका बच्चा बहुत ही छोटा है तो एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के लिए ये वाला झूला भी बहुत अच्छा लगता है मुझे।
तो इसी के साथ में समाप्त होता है germany के एक छोटे से प्यारे से गांव का टूर। हमारी डेली लाइफ अगर आपको देखनी है germany की तो हमारा व्लॉग्स चैनल है flying abroad व्लॉग्स, वो भी आप चेक कीजिए। कैसा लगा आपको ये वीडियो कमेंट्स में ज़रूर बताना, अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखिए। Bye and take care.